Hello guys, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम पढ़ेंगे एक नया टॉपिक जिसमें हम डिस्कस करेंगे Dialysis प्रोसेस के बारे में। लास्ट लेक्चर में हमने ये पढ़ा था कि जो हमारी बॉडी है, बॉडी में जितना भी ब्लड होता है वो kidneys फिल्टर करती हैं। तो अगर यही kidneys वर्क करना बंद कर दें या फिर इन kidneys में प्रॉब्लम आ जाएगी तो हमारी बॉडी का ब्लड फिल्टर नहीं हो पाएगा। जितना भी नाइट्रोजनस वेस्ट है ब्लड में वो बॉडी में ही मौजूद रहेगा, फिर ये एक पॉइजन की तरह एक्ट करेगा और हमारी लाइफ को थ्रेट में डाल सकता है। तो ऐसे पर्सन्स जिनकी किडनी वर्क नहीं कर रही या फिर किडनी में कोई प्रॉब्लम है तो उनका ब्लड कौन फिल्टर करेगा, इसीलिए एक मैकेनिज्म डेवलप करा गया है जिसका नाम है Dialysis. तो Dialysis एक Artificial Kidney की तरह एक्ट करता है और उन पेशेंट्स के ब्लड को फिल्टर करता है जिनकी किडनी वर्क नहीं कर रही। सो आइए देखते हैं कि Dialysis में होता क्या है। सबसे पहले जितना भी अनक्लीन ब्लड है उसे आर्टरीज के थ्रू डायलिसर में पहुंचा दिया जाता है। अब हमारा जो ब्लड है डायलिसर में पहुंच चुका है। डायलिसर में जो भी ब्लड पहुंचा है वहाँ पर नाइट्रोजनस वेस्ट की अमाउंट ज़्यादा है, क्योंकि ये ब्लड कहाँ से आ रहा है, बॉडी में। अब बॉडी में किडनी तो वर्क कर नहीं पा रही, इसीलिए जो ब्लड आ रहा है इसमें नाइट्रोजन वेस्ट की अमाउंट क्या है, ज़्यादा। अब इसमें जो नाइट्रोजनस वेस्ट है वो क्या-क्या हो सकता है, यूरिया और यूरिक एसिड। अब डायलिसर में एक डायलिसिंग सॉल्यूशन फीड किया जाता है। तो आप देख सकते हैं इस पाइप के थ्रू यहाँ पर डायलिसिंग सॉल्यूशन फीड किया जा रहा है। डायलिसिंग सॉल्यूशन में नाइट्रोजनस वेस्ट की अमाउंट बिल्कुल ना के बराबर होती है। अब जो अपर वाला पार्ट है, यहाँ पर, यहाँ पर जो भी ब्लड है इसमें जितना भी नाइट्रोजनस वेस्ट है इसके अमाउंट बहुत ही ज़्यादा है, और जो नीचे डायलिसिंग सॉल्यूशन है इसमें नाइट्रोजनस वेस्ट की अमाउंट बहुत ही कम है। इसीलिए यहाँ पर एक डिफ्यूजन प्रोसेस होगा। डिफ्यूजन प्रोसेस में जो भी चीज़ मूव करती है वो मूव करती है हायर अमाउंट से लोअर अमाउंट में। इसीलिए जो अपर पार्ट है यहाँ पर नाइट्रोजनस वेस्ट का अमाउंट बहुत ही ज़्यादा है, और जो नीचे वाला पार्ट है यहाँ पर नाइट्रोजनस वेस्ट का अमाउंट बहुत ही कम है। इसीलिए जितना भी नाइट्रोजनस वेस्ट है वो मूव करेगा अपर से लोअर पार्ट में। और ये मूव इसलिए कर पा रहा है क्योंकि बीच में क्या प्रोवाइड की गई है, semi permeable membrane. Semi permeable membrane एक ऐसी मेम्ब्रेन होती है जो कुछ ही सब्सटेंस को अलाउ करती है अपने थ्रू पास होने के लिए। तो यहाँ पर ये किसको अलाउ कर रही है, जितना भी नाइट्रोजनस वेस्ट है ब्लड में उसी को अलाउ कर रही है पास होने के लिए, और सारा का सारा नाइट्रोजनस वेस्ट ब्लड से कहाँ आ जा रहा है, इस डायलिसिंग सॉल्यूशन के अंदर आ जा रहा है। अब जितना भी इसमें वेस्ट आया है वो वेस्ट यहाँ पर कलेक्ट हो जाएगा इस वाली जगह पर, और जितना भी क्लीन ब्लड है वो पहुंच जाएगा दोबारा बॉडी में, और यहाँ पर हमारी होंगी वीन्स। अब इन वीन्स के थ्रू ये सारा का सारा ब्लड बॉडी में दोबारा वापस पहुंच जाएगा। तो इसी प्रोसेस के थ्रू किसी भी पेशेंट का जिसका किडनी वर्क नहीं कर रही उसका ब्लड फिल्टर किया जाता है। आप लोगों को इस डायग्राम से और भी क्लियर हो जाएगा। इस वाले पोर्शन में हमारा अनफिल्टर्ड ब्लड फ्लो कर रहा है, जिसमें जितना भी नाइट्रोजनस वेस्ट है वो भी मिला हुआ है। अब इस साइड हमने क्या फीड किया है, डायलिसिंग सॉल्यूशन। ब्लड में नाइट्रोजनस वेस्ट की अमाउंट क्या है, बहुत ही ज़्यादा, और डायलिसिंग सॉल्यूशन में नाइट्रोजनस वेस्ट का अमाउंट क्या है, बहुत ही कम। इसलिए डिफ्यूजन प्रोसेस होगा और जितना भी नाइट्रोजनस वेस्ट है वो ब्लड से मूव कर जाएगा डायलिसिंग सॉल्यूशन में, और ये यहाँ से कलेक्ट हो जाएगा वेस्ट, और जितना भी क्लीन ब्लड है वो आगे पहुँच जाएगा और फिर वेन्स के थ्रू बॉडी में कलेक्ट हो जाएगा। तो यही प्रोसेस होती है Dialysis की, जिसमें किसी भी पेशेंट का ब्लड को फिल्टर किया जाता है with the help of dialysing solution. इससे और बेहतर समझने के लिए आपको ओवरऑल Dialysis प्रोसेस एक बार एनिमेशन के थ्रू दिखा देते हैं। जितना भी अनक्लीन ब्लड है वो इस वाले आर्टरी के थ्रू आ रहा है और जो कि पास हो रहा है फिर हमारे डायलिसिंग सॉल्यूशन से। तो यहाँ पर डायलिसिंग सॉल्यूशन हो गया और डायलिसिंग सॉल्यूशन में जितना भी नाइट्रोजनस वेस्ट कलेक्ट होगा वो बाहर निकल जाएगा, और डायलिसिंग सॉल्यूशन हम लोग यहाँ से फीड कर रहे हैं जिसमें नाइट्रोजनस वेस्ट की अमाउंट बहुत ही कम है। तो जितना भी ब्लड में नाइट्रोजनस वेस्ट होगा वो सेमी परमेबल मेम्ब्रेन से पास हो जाएगा और बाहर जाके कलेक्ट हो जाएगा। अब जितना भी क्लीन ब्लड है वो दोबारा बॉडी में वापस पहुंचा दिया जाएगा और वीन्स इसे पूरी बॉडी में वापस दोबारा पहुंचा देंगी। तो कुछ इस तरीके से हमारा Dialysis प्रोसेस वर्क करता है और जितने भी पेशेंट्स हैं उनके ब्लड को क्लीन किया जा सकता है इस प्रोसेस के थ्रू। तो ये काफ़ी हेल्पफुल प्रोसेस है और Dialysis उन्हीं लोगों को करवानी पड़ती है जिनकी कुछ ना कुछ किडनी के रिलेटेड प्रॉब्लम होती हैं या फिर कुछ kidney failure होता है। सो आई होप गाइस आपको Dialysis के बारे में चीज़ें समझ में आई होंगी। अगर समझ में आई हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you guys for watching this video.